हला दोस्तो नमस्कार मैं हूं संतोष and welcome to my channel knowledge help line दोस्तो अगर आपको science में interest है यानि physics, chemistry, math, bio में interest है and आपको science में research पसंद है and आगे जाके कुछ explore करना चाहते हो then आपके लिए सबसे best option है science as a stream चूज करना है दोस्तो अगर science की बात करूँ, science में दो पार्ट होता है डिटेल से में पताना जा रहा हूं, medical क्या है, non-medical क्या है क्या-क्या compulsory subject है, क्या-क्या optional subject है इन दोने में difference क्या है दोस्तो सबसे पहले बात करेंगे medical की जिन बच्चों को doctor line में जाना है उनके लिए सबसे best option है medical जिन बच्चों को maths में बिल्कुल interest नहीं है उनके लिए medical सबसे best option है अब इसमें देखेंगे इनके main subject क्या होता है compulsory subject, physics, chemistry, biology, english दोस्तों, अगर मैं optional subject की बात करूँ optional में आपके पास आएगा psychology, bio technology, maths, economics, home science, finance and physical education दोस्तों, अगर आप optional चूज करते हो बहुत ध्यान से चूज करना because इसमें ऐसा subject होता जो आपका percentage को enhance कर देता है that means increase कर देता है मेरे हिसाब से आपको maths, finance and physical education में से कोई एक को चूज करना पड़ेगा because यह सारे scoring subject है दोस्तों, अगर आप medical ले रहे हैं तो आप career के बारे में जरूर सोचेंगे कि future में मुझे क्या बनना चाहिए सबसे पहले अगर career option देखूँ सबसे best option आता है doctor अगर मैं doctor को छोड़ दूँ और भी बहुत सारे essay field है जहां पे हम medical लेके आगे जाके अपना career choose कर सकते हैं वो है आपका food and agriculture sector में जा सकते हैं marine sector में जा सकते हैं बायो टेक्नोलोजी में जा सकते हैं बायो इंफर्मेशन में जा सकते हैं फीजियोलोजी में जा सकते हैं जनेटिक स्टेडिज में जा सकते हैं एंवर्मेंटल साइंस में जा सकते हैं बायो केमिस्ट्री में जा सकते हैं एंड एलाइड मेडिसीन सर्विस में भी आप जा सकते हैं कि देखिया कितने सारे वेरियस हैं आपको और बहुत सारे बचे सोच थे हैं डॉक्टर नहीं बना तो कुछ भी नहीं आप सबसे पहले अपना टार्गेट फिक्स करिया आपको बनना क्या है उसी हिसाब से आप अप इंग्लिज एंड अगर ऑप्सनल सब्जेट की बात करूं ऑप्सनल में आई टी एकोनोमिक्स फिजिकल एजुकेशन इंजिनियरिंग ड्रोइंग एंड फाइन एंड साइकोलोजी दोस्तों से सेम बात अभी बोलूँगा कि अगर आप नोनमेडिकल चूज कर रहे हैं अग दोस्तों जब बात आता है नोनमेडिकल तो बच्चों का सबसे पहला ड्रीम होता है इंजिनियरिंग डैट मेंज आई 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 टीन बनना आई एट के छोड़के हम और भी बहुत सारे केरियर बना सकते हैं नोनमेडिकल से देखते हैं क्या क्या है आर्किटेक्टर बन सकत अगर आपके पहले से कोई एक को चूज करना है देन मैं अभी बतायता हूं अगर आपके बाइलोजी स्ट्रोंग है देन आप मेडिकल से कीजिए अगर आपका मैठ श्रॉंग है दिन आपके ।ो डिफेंस वताता है मेडिकल याण99 के बीच में केंड यह डेटरमाइन करता है आपका इंट्रेस्ट किसम है जिसमें इंट्रेस्ट है वो फिल्ड चूज कीजिए एंड उसी डारेक्शन में मेहनत कीजिए देन आपको सक्सेस जरू मिलेगा दोस्तों आफ यह वीडियो आपको पसंद आए अगर पसंद आए तो लाइक करना सब्सक सब्सक्राइब कर देना थैंक्यो जैह हिंद